नीतिवचन तीन। युवकों को सलाह। हे मेरे पुत्र, मेरी शिक्षा को न भूलना, अपने हृदय में मेरी आज्ञाओं को रखे रहना, क्योंकि ऐसा करने से तेरी आयु बढ़ेगी और तू अधिक कुशल से रहेगा। कृपा और सच्चाई तुझसे अलग न होने पाएं, वरन उनको अपने गले का हार बनाना और अपनी हृदयरूपी पटिया पर लिखना, तो तू परमेश्वर और मनुष्य दोनों का अनुग्रह पाएगा। तू अति बुद्धिमान होगा। तू अपनी समझ का सहारा न लेना, वरन संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखना। उसी को स्मरण करके सब काम करना, तब वह तेरे लिए सीधा मार्ग निकालेगा। अपनी दृष्टि में बुद्धिमान न होना, यहोवा का भय मानना और बुराई से अलग रहना। ऐसा करने से तेरा शरीर भला चंगा और तेरी हड्डियां पुष्ट रहेंगी। अपनी संपत्ति के द्वारा और अपनी भूमि की सारी पहली उपज दे देकर यहोवा की प्रतिष्ठा करना। इस प्रकार तेरे खत्ते भरे पूरे रहेंगे और तेरे रसकुंडों से नया दाखमधु उमड़ता रहेगा। हे मेरे पुत्र, यहोवा की शिक्षा से मुंह न मोड़ना, और जब वह तुझे डांटे तब तू बुरा न मानना, क्योंकि यहोवा जिससे प्रेम रखता है उसको डांटता है, जैसे कि बाप उस बेटे को जिसे वह अधिक चाहता है। प्रियो, कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो इस अध्याय से हमें सीखने को मिलती हैं। यह अध्याय राजा सुलेमान द्वारा लिखा गया है, जिसमें वह अपने पुत्र को सलाह देते हुए ये कहते हैं, और यह वचन आज के समय के लोगों के लिए और खासकर आज के समय के जवानों के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि आज के समय के लोग और जवान इस दुनिया की चकाचौंध में खो गए हैं। मैंने बहुत से जवानों को गलत राहों पर जाते और अपने जीवन को बर्बाद करते हुए देखा है। इसलिए आज के मसीह लोग चर्च में कम और दुनिया भी चीज़ों में ज़्यादा दिखाई देते हैं। मैं सभी मसीह भाई बहनों को इन वचनों द्वारा प्रोत्साहित करना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि आज के समय के मसीह भाई बहन अपनी जवानी की अवस्था में प्रभु का भय मानकर दूसरे लोगों के लिए एक अच्छा आदर्श बने। इस अध्याय में राजा सुलेमान अपने पुत्र को आवश्यक बातें समझाकर बोलते हैं कि है मेरे पुत्र, मेरी शिक्षा को न भूलना, अपने हृदय में मेरी आज्ञाओं को रखे रहना। राजा सुलेमान अपने पुत्र को आगे देते हैं और उन्हें समझाते हैं कि जो भी निर्देश मैंने तुझे दिए हैं तो उन्हें कभी ना भूलना, वरन उनकी शिक्षाओं और आज्ञाओं को हमेशा स्मरण रखे और उनके अनुसार कार्य करने का प्रयास करे। ठीक उसी प्रकार परमेश्वर भी एक पिता की तरह हमें आज्ञा देते हैं कि जो भी शिक्षा या आज्ञाएं उन्होंने हमें अपने वचनों के अनुसार दी है, हम सब उन्हें माने और उन शिक्षाओं और आज्ञाओं के अनुसार हम अपना जीवन व्यतीत करें, क्योंकि यदि हम ऐसा करते हैं तो परमेश्वर की आशीष हमारे जीवन में आती है। जैसा वचन दो में लिखा भी है, ऐसा करने से हमारी आयु भी बढ़ेगी और हम सब चंगे भले रहेंगे। इस संसार में ऐसा कौन नहीं है जो दीर्घायु ना चाहते हो, या ऐसा कौन है जो यह ना चाहते हो कि वह कुशल चैन और शांति से रहे। लगभग हम सभी ऐसा चाहते हैं। कहने का मतलब यह है कि हम सब वृद्धावस्था तक जीवित रहना चाहते हैं और यह भी चाहते हैं कि उनके जीवन में सब कुछ अच्छा और कुशल से रहे। लेकिन ऐसा करने के लिए परमेश्वर की एक शर्त को मानना जरूरी है, और वह शर्त है कि हम उसकी दी हुई शिक्षा और आज्ञाओं को मानें, और ऐसा करने से हमें आशीष, सुख, चैन, संपत्ति और अच्छे जीवन के रूप में तो मिलती ही है, और परमेश्वर अपने वायदे के अनुसार हमारे जीवन को स्वर्गीय आशीषों से भर देता है।
राजा सुलेमान कहते हैं, वचन तीन और चार में लिखा है कि कृपा और सच्चाई खुद से कभी अलग ना होने देना, क्योंकि ये दोनों बातें मनुष्य के जीवन में परमेश्वर की आशीष और अनुग्रह को लेकर आती है। मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि हमारे पास जो bible है उसमें कृपा और सच्चाई को अलग न करने को कहा गया है, लेकिन कुछ अनुवादों में कृपा की जगह प्रेम शब्द का प्रयोग किया गया है कि जो इस प्रकार लिखा गया है कि प्रेम और सच्चाई तुझसे अलग ना होने पाए। परंतु मैं आपको ये बताना चाहती हूँ प्रियो कि राजा सुलेमान ये चाहता था कि उसका पुत्र परमेश्वर से प्रेम करे और सच्चाई से जीवन व्यतीत करें। प्रियो, परमेश्वर से प्रेम करना ये पहली और मुख्य आज्ञा भी है। वचन में लिखा है कि तू अपने परमेश्वर यहोवा से अपने सारे मन और अपने सारे प्राण और अपनी सारी बुद्धि और अपनी सारी शक्ति से प्रेम करना, और यही हमारे जीवन का सार है। वचन पाँच छः ये वचन बहुत ही आशीषित और प्रचलित है। इन वचनों में राजा सुलेमान इस बात को कहने का प्रयास करता है कि हम जीवन में अपनी बुद्धि और समझ का सहारा ना लेकिन अपने संपूर्ण मन से यहोवा पर भरोसा रखें, क्योंकि बिना परमेश्वर के हम कुछ भी नहीं और जो भी हम करेंगे उसमें असफलता ही मिलेगी। वचन सात आठ कहता है कि अपनी दृष्टि में बुद्धिमान होने का मतलब है घमंड या अभिमान, और यह ऐसे पाप है जिससे परमेश्वर अधिक नफरत करता है। जैसे लोगों में अधिक धन संपत्ति या बुद्धिमान होने से घमंड आ जाता है और एक दूसरे को अपनी तुल्य नहीं समझता, लेकिन हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि धन संपत्ति और ज्ञान हमें सब परमेश्वर ही से प्राप्त होता है, जिसका हमें कभी घमंड नहीं करना चाहिए। वचन नौ दस में लिखा है कि हमारा परमेश्वर सर्वश्रेष्ठ पाने का हकदार है और जब भी भेंट देने की बात आती है तो हमें उसे सर्वोत्तम देना चाहिए। यदि हम चाहते हैं कि हमारे नौकरी खेत खत्तों की कमाई में घरों में उत्तम आशीष हो तो हमें परमेश्वर को भी वैसा ही दान देना चाहिए और अपनी कमाई का पहला भाग, जिसे हम दशवांश भी कहते हैं, देना चाहिए। कई बारी लोग पहले अपना खर्च निकालकर बचा हुआ पैसा परमेश्वर को देते हैं, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना चाहिए, वरना आप कभी भी आर्थिक रूप से परमेश्वर की आशीष प्राप्त नहीं कर सकते हैं। इसके बाद वचन ग्यारह बारह में लिखा है, जैसे पिता अपने पुत्र को डांटता है वैसे ही यहोवा अपने प्रियजनों को जिससे वे प्रेम रखता है उसे डांटता है। राजा सुलेमान कहते हैं, एक पिता के समान यहोवा परमेश्वर हमें अनुशासित करने के लिए हमें डांटता है, ताकि हम उसकी शिक्षा और आज्ञाओं को मानकर लोगों के लिए एक उदाहरण बने, ना कि ठोकर का कारण। और जिस प्रकार सांसारिक माता पिता अपने बच्चों को ताड़ना देते हैं और डांटते हैं ताकि वो सही मार्ग पर चले, उनके कदम ना भटके, वह ऐसा इसलिए करते हैं कि वो अपने अपने बच्चों से प्रेम रखते हैं। वैसे ही यदि यहोवा परमेश्वर आपसे या हमसे कभी भी ऐसा करते हैं तो यह निश्चय जान ले कि यहोवा आपसे बहुत प्रेम करते हैं और यह सब वह आपकी भलाई के लिए कर रहे हैं। आशा करती हूँ नीति वचन अध्याय तीन पद एक से बारह तक आपके जीवन में आशीष माय का कारण रहा हूँ और आपको यह वीडियो समझ में आई होगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए विषय के साथ। यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और उसे एक व्यक्ति के साथ जरूर शेयर करें। तब तक के लिए आप सभी को जय मसीह की।